आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तो यहां पर बात हो रही कि अगर जुविनाल होर्मोन नहीं है एक सिल्क वर्म में तो क्या होगा तो सिल्क वर्म का जो सैंटिफिक नेम है वो है बॉम्बिक्स मोराई और बॉम्बिक्स मोराई बिलॉंग करता है और्थरोपॉड़ा को यह एक इंसेक्ट है तो मुल्टिंग एक प्रसेस होता है जिस से कोई भी ईनिमल अपने एक बॉडि पार्ट लूस करता है ताकि एक नू बॉडि पार्ट या बेटर बॉडि पार्ट आ सके तो यहाँ पर कह रहा है कि जुवेनल हॉर्मोन के नहीं से क्या होता है तो इसलिए सेम होता है सिल्क वर्म में भी सिल्क वर्म में जब यह हॉर्मोन रेलीज होना बंद होता है तो धेरे धेरे बनने लगता है एक प्यूपा प्यूपा वो स्टेज होता है जब एक मेटामॉर्फोस होता है यानि कि complete complete transformation of the silkworm into the silk moth तो यह process होता है during the pupa stage तो इसलिए option 1 गलत है कि किस में कह रहा है another larval stage तो यह गलत है ऐसा दूसरा larval stage होता ही नहीं है option 3 कह रहा है mold into adult तो directly इन में direct development नहीं होती so that's why the correct option is option 2 mold into pupa stage classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के level तास million से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलूट के ले doubt net आप यह whatsapp कीचे अपने doubts 8444 चार्स उपर